हलो बच्चा लोगो कैसे हो बढ़ियां चलिए मेरा नाम है अलकेसर फ्रोम अरदी क्लासेस सीटी एम एम दावाद दोस्तो आज हम 11 साइंस इंगलिश मिलियम वाले बच्चों के लिए फिजिक्स में जो चैप्टर नंबर 9 है उसका लेक्चर नंबर 9 लेक्चर नंबर 9 बहु इसे स्थाइट कर दू सूपर स penn कर दोए दिए एल थावर कीक्षि ऑ दप्रेख्ट बूली रधिय कीलो मीटरे दूसरी थाउद मेट तीन कीलो मीटर है तूसरी खी बात योड़ियन वाला-टेफ साङ Ilra 5 लॉ बच्टिए ठीलो मीटर है खिक अच्छी बात यसाग नाह the bottom of the ocean ठीक है यहां पे bottom में यह जो bottom है यहां पे जो pressure create होगा obviously यहां पे कुछ pressure create होगा यह surface है ठीक है तो pressure create होगा नीचे bottom में उसके कारण दोस्तो इसके water के जो water में जो बोल सकते हैं volume में जो fractional compression आ रहा है change आ रहा है वो हमको find करना है but as we know that the bulk modulus bulk modulus of water is 2.2 into 10 raise to 9 newton meter square newton per meter square ठीक है so finally and g is given to you g is given to you 10 meter per second square suppose g is not given to you that you have to take it 9.8 ठीक है दोस्तो आजा दोस्तो bulk modulus दिया है एक ही formula तो है दोस्त बुलक modulus of water is equals to P by delta V by V delta V by V पूरा find करना है दोस्तो तो P bulk modulus आ जाएगा नीचे ठीक है bulk modulus दिया हुआ है यह रहा पी नहीं दिया हुआ है तो हम जानते हैं दोस्तो हम जानते हैं क्या जानते हैं प्रेशर pressure at the bottom of ocean क्या होगा प्रेशर दोस्तो रो जी है बात तो समझ गया हैं रो मतलब 1000 किलोग्राम पर मीटर क्यूब जी है 10 हाइट है मतलब डैप्त है 3000 एप्रोक्सिमेट 3 इंटू 10 रिस तु 7 न्यूटन पर मीटर स्क्वेर आगया pressure दोस्तो बहुत इजी वे में जाएंगे यह रहा प्रेशर 3 इंटू 10 रिस तु 7 बलक मॉडूलर से 2.2 इंटू 10 रिस तु 9 जुपक जुपक डेल्टा वी बाइवी 1.36 इंटू 10 रिस तु माइनस टू यह है दूस्तो लिखना पड़ेगा फ्रेक्शनल कॉंपरेशन दूस्तो ठीक है चला आजा दूस्तो कभी कभी फ्रेक्शनल कॉंपरेशन परसेंटेज में पूछते हैं तो डेल्टा वी बाइवी परसेंटेज 1.36 इंटू 10 रिस तु माइनस टू हंड्रेट परसेंट जूप जूप यह परसेंटेज में आगया कहा दिक्कत आ रही है मुझे नहीं लगता दिक्कत आ रही है ठीक है चलो आजो मैं आपको प्रेक्टिस के लिए संग देढ़े दू दोस्तो तो लिखिएगा प्रेक्टिस में पहला कोचन डेफ् मीटर फाइंड आउट दी डेल्टा वी बाइवी बल्क मॉडूलस अब जानते हो हाँ वाटर ही है तो टू पॉइंट इने इस्टू नाइट देता हूं 5 किलो मीटर दन फाइंड दी डेल्टा वी बाइवी ठीक है कंपारिजन करना 3000 मीटर की हाइट पे इतना कॉंपरेशन हो रहा इतना percentage आया तो दोस्तों 5 किलोमेटर हीट पे कितना होगा ये comparison आप देखना दूस्तों किया यहां पे ज्याद हो रहा यह यहां पे ज्याद हो रहा है जैसे-एसे depth में जाते है पोशिन की डैप्ट में जाते हैं तो डेल्टा वी बाई वी इंक्रीज होता की डिक्रीज होता कमेड़ बॉक्स में लिखिएगा दोस्तों आपका एंसर लाके बूल हा या ना क्लियर है चाला थैंक यू बैरी माच बाबाई टेक केर